Hello everyone, welcome back to my channel. तो देखिए, जबी भी आप WhatsApp और फिर कोड़ भी social media apps पर ना किसी और को message भेजते हैं, आपके phone से चला जाता है, इसका मजब single tick आ जाता है, किसी और के पास पोच जाता है, double tick आ जाते हैं, कोई आपको ये भी नहीं कह सकता, कि नहीं, आपका mail मेरे पास नहीं आए है, blue tick या फिर green tick आ जाएगा, तब वो message पढ़ लेंगे, और फिर ऐसा नहीं कह सकते हैं, आपको ignore भी नहीं कर सकता, अगर ignore करेंगे, आपको पता लग जाएगा, और जूड भी नहीं बोल सकते हैं, कि यार नहीं, आपका mail नहीं आए हमारे पास आपने नहीं पढ़ा, etc, etc, I know आपने इस साइच चीज़ें सोची होंगी, बट आपको पता नहीं होगा कैसे होती हैं, बट चिंदा मत कीज़े, इस वीडियो में मैं आपको बता हूँगा, कि कैसे, आप ये जो फीचर होते हैं, सोचल मीडिया का फीचर, ये जो सिंगल टिक, डवल टिक, ब्लू टिक, ग्रीन टिक, ये साइच चीज़ें आप अपने आपको बास दिंगें पर जाना है, बेसिकली ओपन क्रोम वेब स्टोर कर लेना है, क्योंकि हम इसके जाना एक एक एक्स्टेंशन को इंस्टोल करेंगे, जिसका नाम है, मेल ट्रैक, आप जैसे ही लिखेंगे ना, तो मैं दिखाता हूँ, कैसे ये वर्क करता हूँ, कैसे आपको ये मिल सकता है, और एक और बात, आप जब इसको एड़ी करेंगे, आपको एक बर इस पर आकाउंट बना लेना है, फ्री में अकाउंट बना लिजिए, अब चलते हैं मेरी जीमेल के ओपर, तो आप देखिए, मैंने अपनी जीमेल ओपन कर लिए, आप यहाँ भी देख सकते हैं, देखिए, कोई भी मेल भेजे ने देखिए, हर एक के ओपर डबल टिक, डबल टिक, डबल टिक, आपको हर एक पर दिख जाएंगे, मतलब, यह मेल सना सामने वाले को पहुच चुके हैं, और सो देखिए, सब से उपर, जो मैंने अपने दोस्त मानुएंदर को भेजे हैं, यहाँ पर ग्रीन टिक आ चुका है, इसका मतलब, इसने यह मेल पढ़ लिया है, अब देखिए, कोई भी मैसिज आप करेंगे, किसी क लाइक जरू कर देना, तागी मैं आपके लिए ऐसा ही कंटेंट आगे लाता रहूँ, सब्सक्राइशल पर टूडे, मिलते हैं अगली वीडियो,